हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल JANI TALKS में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, ट्रैफिक इंस्पेक्टर से संबंधित ये क्लास हमारी बारहवीं रहेगी। इससे पहले की ग्यारह क्लासेज अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, traffic inspector exam के नाम से होगी। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे H P S C, H P S S C J E electrical previous year का पेपर। उस पेपर में काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन पूछे गए थे, इनकी उनका जो लेवल था काफ़ी हाई था। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। निम्न में से कौन सा हड़प्पा वासियों का सर्वाधिक मानकीकृत उत्पाद था? Which of the following were the most standardised products of the Harappans. दोस्तों, जो टेराकोटा था वो उनका सर्वाधिक मानकीकृत उत्पाद था। जो टेराकोटा होता था दोस्तों, वो आग में पकी, आग में पकी जो मिट्टी होती थी उसको कहा जाता था, उससे उनके बर्तन वगैरह बनाए जाते थे। अगला जो प्रश्न है, who was refer to the Brisla and Kulhina. तो दोस्तों, किसे वृषल तथा कुलहीन कहा गया है? तो दोस्तों, जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन्हें वृषल तथा कुलहीन कहा गया है। ये है मेगस्थनीज के द्वारा उन्हें कहा गया है, जो उनके दरबार में आया हुआ था। अगला जो प्रश्न है, the well known ancient physician Charaka was a contemporary of. तो दोस्तों, जो चरक थे एक विख्यात वैद्य थे, वह कनिष्क के समकालीन थे, उनके दरबार में रहते थे। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। ग्यारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कौन सा वंश उभरा? तो दोस्तों, इनमें से कोई भी आंसर सही नहीं है, इसका जो ऑप्शन डी होगा वो सही हो जाएगा। उस समय बंगाल का जो सेन वंश और एक गढ़वाल वंश जो था वो उभरा था। अगला प्रश्न है, और ये जो पाल वंश है इसकी स्थापना गोपाल ने की थी और जो राष्ट्रकूट वंश है उसकी स्थापना दंतिदुर्ग ने की थी। अगला प्रश्न है, which sultan of Delhi laid the foundation of a permanent standing army. दोस्तों, जो दिल्ली का जो सुल्तान था अलाउद्दीन खिलजी, उसने परमानेंट आर्मी की नींव रखी थी। ऑप्शन सी जो है वो इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस पेशवा की इच्छा थी कि भारत एक हिंदू पद पादशाही बने? तो दोस्तों, जो बाजीराव प्रथम, बाजीराव प्रथम पेशवा थे, उनकी इच्छा थी कि भारत एक हिंदू पद पादशाही बने। दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला प्रश्न है, किसके प्रभाव के कारण दयानंद सरस्वती ने अपने भाषण तथा लेखन में हिंदी का उपयोग किया? तो दोस्तों, जो एम जी रानाडे थे, महा महागोविंद रानाडे, उनके प्रभाव में आकर दयानंद सरस्वती ने अपने भाषण तथा लेखन में हिंदी का उपयोग किया। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास सेशन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों, उन्नीस सौ सत्ताईस में जो मद्रास में अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष एम ए अंसारी थे। ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। और इसमें साइमन कमीशन वापस जाओ वगैरह के नारे वगैरह और उस पर बात हुई थी।
अगला जो प्रश्न है, the earthquake wave which passes through the core of earth is the, वे भूकंपीय तरंगे जो पृथ्वी के कोर से पार निकलती हैं। तो दोस्तों जो प्राथमिक तरंगे होती हैं, प्राइमरी वेव्स होती हैं, वो वह पृथ्वी के कोर से पार निकलती हैं। तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, roaring forties and furious fifties are related to. Roaring forties तथा फ्यूरियस फिफ्टीज़ संबंधित हैं। तो दोस्तों ये जो है ये है वेस्टर्लाइज पवनों से संबंधित हैं, तो पछुआ पवनों से संबंधित हैं। तो इसका जो ऑप्शन सी होगा वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of the following ocean currents belong to the Indian Ocean. तो दोस्तों इनमें से कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? तो दोस्तों जो एग्लूहास धारा है वह इंडियन ओशियन से संबंधित है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, शंकुधारी वन क्षेत्रों में बनने वाली मृदा है। तो दोस्तों जो शंकुधारी वन होते हैं उनमें पोडजोल मृदा पाई जाती है। तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the most important factor which affects the distribution of population is. जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला अति महत्वपूर्ण घटक है। तो दोस्तों जो जनसंख्या वितरण को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला घटक है वो है जलवायु, क्लाइमेट। इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Nokrek is the highest peak of the. जो नोकरेक नोकरेक है वह गारो पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। गारो, खासी और जयंती की जो पहाड़ियाँ हैं ये मेघालय राज्य में पाई जाती हैं। अगला जो प्रश्न है, which of the following rivers to a tributary of Ganga on its right bank. तो दोस्तों जो सोन नदी है वो गंगा की उसके दाएं छोर की सहायक नदी है और जो सोन नदी है उसका जो उद्गम स्थल है वो मध्य प्रदेश की अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित सभी राज्यों में महत्वपूर्ण लौह अयस्क क्षेत्र है सिवाय। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में मुझे कन्फ्यूजन है, कृपया आप कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में चाय के बगीचे नहीं हैं? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में चाय के बगीचे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में चाय के बगीचे नहीं पाए जाते हैं। होती है चाय लेकिन बहुत ही मिनिमम स्केल पर। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of following places is not the centre for manufacturing aircrafts. इनमें से कौन कौन सा स्थान जो है वो वायुपोत निर्माण का केंद्र नहीं है? दोस्तों जो बेंगलुरु, कोरापुट और लखनऊ है, इन तीनों जगह एयरक्राफ्ट का मैन्युफैक्चर किया जाता है, लेकिन आदम आदमपुर में नहीं किया जाता। इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, मुख्य रूप से किसे विकसित करने के लिए राज्य वित्त निगमों को सहायता दी जाती है? तो दोस्तों जो medium and small scale industries होती हैं उनको विकसित करने के लिए राज्य वित्त निगमों द्वारा सहायता दी जाती है। ऑप्शन सी जो है वो इसका सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, गरीबी का उन्मूलन करके किसकी इच्छा थी कि प्रत्येक आंख से प्रत्येक आंसू पहुंचा जाए? तो दोस्तों ये सॉरी जवाहरलाल नेहरू की इच्छा थी। ऑप्शन ए जो है इसका सही हो जाएगा। गरीबी का उन्मूलन करके प्रत्येक आंख से प्रत्येक आंसू पोसा जाए, ऑप्शन ए जो है वो सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, the term smart money refers to. तो दोस्तों जो स्मार्ट मनी टर्म है वो क्रेडिट कार्ड से संबंधित है। इसका ऑप्शन जो है डी जो है वो सही हो जाएगा। इनको क्रेडिट कार्ड वगैरह जो होते हैं इनको प्लास्टिक मनी भी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से कौन सा भारत सरकार के लिए कुल कर राजस्व का मुख्य स्रोत है? तो दोस्तों जो कॉरपोरेशन टैक्स होता है, निगम कर होता है, वह मेजर सोर्स होता है ग्रॉस टैक्स रिवेन्यू का सरकार के लिए। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, अगर आपको किसी क्वेश्चन में कन्फ्यूज़न होती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि कौन सा आंसर उसका सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, the new national food security mission aims at ensuring adequate supply of. तो दोस्तों जो नया राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन था उसका जो लक्ष्य था वह चावल, गेहूं और दालें इनकी पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करना था और ये है 2007 में शुरू किया गया था। अगला जो प्रश्न है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को सौंपे गए कार्य निर्दिष्ट हैं। तो दोस्तों जो पंचायती तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत ग्यारहवीं सूची शामिल हुई थी, तो इसका ऑप्शन बी जो सही रहेगा, अलेवेंथ शेड्यूल। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से किसने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय तथा आत्मा कहा? तो दोस्तों डॉक्टर बी आर आम्बेडकर ने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय तथा आत्मा बताया और यह आर्टिकल अनुच्छेद बत्तीस में आते हैं। अगला जो प्रश्न है, परमाणु ऊर्जा विभाग किसके प्रशासन में आता है? तो दोस्तों जो एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट होता है वो ministry of science and technology के अंतर्गत आता है। ऑप्शन बी जो है सही रहेगा। अगला प्रश्न है, Chinese parliament is known as. तो दोस्तों चीनी संसद को नेशनल पीपल कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए जो है सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, the council of minister of Indian union is collectively responsible to the. तो दोस्तों भारतीय संघ का मंत्रिपरिषद सामूहिक तौर पर उत्तरदायी है। तो दोस्तों ये होती है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, तो इसका ऑप्शन डी जो है सही रहेगा, ऑप्शन में नहीं है, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, कानूनी संबंधी किसी भी प्रश्न के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय से परामर्शी सुझाव प्राप्त करने का अधिकार किसे है? दोस्तों जो एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन होती है सुप्रीम कोर्ट से प्राप्त कर सकते हैं, वो राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो उनसे सलाह वगैरह ले सकते हैं। ये आर्टिकल 143 के तहत आता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, God bless you all.